Hello children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम फोर्थ क्लास की इंग्लिश का Lesson 8 Run में आने वाले listening and speaking part को अच्छी तरह से सॉल्व करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें। एक और बात, अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें, साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक भी करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। Let's start listening and speaking part. और ये है हमारा यहाँ पर page number 89। Work in pairs and answer the questions given below. जोड़ों में काम करो, पेयर्स में काम करना है और नीचे दिए गए क्वेश्चंस हैं उनके आंसर दें। One has been done for you, एक आपके लिए किया गया है। तो यहाँ पर देखो, first question is where do you find tall buildings. Tall ऊंची ऊंची जो इमारतें होती है आप कहाँ मिलती है, आप कहाँ देखते हैं उनको? तो इसका आंसर है we find tall buildings in cities. हम शहरों में बड़ी इमारतें देखते हैं। तो जैसे बच्चों ये क्वेश्चन करके दिखाया गया है, इसी तरह से आगे और क्वेश्चन मिलेंगे, वो हमें खुद करने हैं। देखिए एक बार मैं समझाती हूँ आपको। यहाँ पर यू है ना, यू की जगह आपको हर क्वेश्चन में वी लिखना है। क्वेश्चन में आपके लिए पूछा गया है यू, लेकिन आपको वी कह के ये जो है पूरा क्वेश्चन करना है, इसका आंसर देना है वी में। जैसे कि वी, यहाँ यू की जगह लिखा वी फाइंड टॉल बिल्डिंग्स, फिर इसका आंसर लिखेंगे कि वेयर, वेयर उसमें आएगा इन सिटीज, शहरों में, शहरों में देखते हैं। इसी तरह से अब देखिए second question is where do you throw litter. आप लीटर कहाँ फेंकते हैं? लीटर का मतलब होता है बच्चों कूड़ा करकट, कचरा। कहाँ डालते हैं हम? तो यू की जगह आ जाएगा वी, वी थ्रो लीटर, आगे आएगा इन द डस्टबिन। ओके, देखो ये लिख रखा है जैसे we throw litter in the dustbin, हम डस्टबिन में कूड़ा कचरा डालते हैं या फेंकते हैं। Next question is where do you buy ice cream from, कि आप आइसक्रीम कहाँ से खरीदते हैं? Answer is we buy ice cream from a ice cream parlour. एक आइसक्रीम पार्लर से ही हम आइसक्रीम खरी-, खरीदते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को ध्यान से देखो, यू की जगह हमने वी लिखा, फिर है buy ice cream from, from के बाद कहाँ से उसका आंसर आइसक्रीम पार्लर है तो वो लिखेंगे हम यहाँ पर। ठीक है, इसी तरह से सभी क्वेश्चंस के आंसर हमें बनाने हैं।
नेक्स्ट यहाँ पर देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, where do you find beautiful flowers, कि आपको सुंदर फूल कहाँ पर दिखते हैं? आंसर आएगा we find beautiful flowers in the garden. हमें बगीचे में सुंदर फूल दिखाई देते हैं या दिखते हैं। तो यहाँ पर देखो यू है ना, इसकी जगह हम वी लिखेंगे, वी फाइंड ब्यूटीफुल फ्लावर्स, और फिर उसका आंसर लिख देंगे इन द गार्डन, की गार्डन में, बगीचे में। Now next question is where do you keep money? आप पैसा कहाँ रखते हैं? कहाँ रखते हैं बताओ बच्चों? बैंक में, है ना। तो इसका आंसर कैसे लिखेंगे? We keep money in the bank. हम बैंक में पैसा रखते हैं। Where are wild animals kept for people to see? जंगली जानवरों को लोगों के देखने के लिए कहाँ रखा जाता है? यानी लोग उनको देखने के लिए जाते हैं तो कहाँ जाते हैं वाइल्ड एनिमल्स को देखने के लिए? Answer is wild animals are kept in the zoo for people to see. Wild animals को जू में रखा जाता है जहाँ पर लोग उनको देखने के लिए जाते हैं। तो ये कैसे आया? यहाँ देखिए वाइल्ड एनिमल्स यहाँ से ही लेंगे हम, आर ये हेल्पिंग वर्ब ले लेंगे पहले, वाइल्ड एनिमल्स आर केप्ट, फिर आंसर आ जाएगा इन द जू, जू में रखते हैं फॉर पीपल टू सी, लोगों के देखने के लिए, यानी कि लोगों के देखने के लिए वाइल्ड एनिमल्स को चिड़ियाघर में रखा जाता है। Now next question, where do you go for hair cut? आप हेयर कट के लिए कहाँ जाते हैं? कहाँ जाते हैं बताओ बच्चों? नाई के पास जाते हैं ना। हाँ, नाई को इंग्लिश में बोलते हैं बार्बर। तो इसका आंसर लिखेंगे हम, we go to barber shop for hair cut. हम बाल कटवाने के लिए नाई की दुकान पर जाते हैं। Now next question, where do you board a train from? आप एक ट्रेन को कहाँ से पकड़ते हैं? आंसर आएगा we board a train from the railway station. हम रेलवे स्टेशन से ही एक ट्रेन को पकड़ते हैं। अब आगे दे रखा है इसने कि say the following words aloud, कि नीचे दिए गए वर्ड्स को ऊंचा ऊंचा बोले। आपको भी बोलना है साथ में बच्चों। यहाँ पर देखिए ये क्या है, races, faces, cases, laces, traces, places. ठीक है, यहाँ पर देखिए R A C E S races, F A C E S faces. तो इस तरह से जो है ये एक जैसी सी साउंड आएगी इनकी, जो भी इस तरह से वर्ड होंगे। अब यहाँ आगे देखिए जैसे दे रखा है T R double E S trees, ये है B R double E Z E bridge. तो इसमें ईज ईज की लास्ट साउंड जो है वो आ रही है, है ना। तो हम कैसे पढ़ेंगे इसको, trees, bridge, cheese, Freeze, squeeze, beach. अब यहाँ पर देखो आगे है E A C H each, तो ई ए सी एच दे रखा है, ऐसे ही B E A C H beach, तो ये अलग से साउंड आ गई है ना। तो हम कैसे पढ़ेंगे? Each, beach, teach, peach, leech, bleach. अब इसी तरह यहाँ पर देखो ये है L E A D lead और ये B E A D bead, यहाँ अलग साउंड आई है, है ना। तो अब इस साउंड को पढ़ना सीखो, lead, bead, feed, greed, seed, need. अब इसी तरह से T E A R tear, F E A R fear, तो ई ई की साउंड आ रही है लास्ट में। इसी तरह से हम इनको पढ़ेंगे tear, fear, dear, near, bear, clear. ठीक है, तो सभी बच्चे ये जो भी साउंड थी इन सब साउंड को पढ़ने की कोशिश करेंगे तो आपको इंग्लिश भी अच्छी तरह से पढ़ना आ जाएगा बच्चों। अब आगे है writing part. Write 5 sentences about dos and don'ts for road safety. यहाँ ये कहता है कि रोड सेफ्टी के लिए कुछ काम है जो हमें करने चाहिए और कुछ है जो नहीं करने चाहिए। उन्हीं कामों पर हमें 5 सेंटेंसेस लिखने हैं। One has been done for you, एक आपको करके दिखाया गया है। यहाँ देखो डूज यानी जो काम हमें करने चाहिए, ये है डोंट्स जो हमें नहीं करने चाहिए। फर्स्ट सेंटेंस देखिए लिख रखा है फॉलो ट्रैफिक सिग्नल्स, कि हमें ट्रैफिक सिग्नल को फॉलो करना चाहिए। और डोंट्स में दे रखा है कि do not play on the road, road पर नहीं खेलना चाहिए। ठीक है, यानी कि दोबारा देखिए डूज में आएगा कि ट्रैफिक सिग्नल को फॉलो करो और डोंट्स में आएगा रोड पर मत खेलो। अब आगे देखिए second, keep to the left side of the road, road के लेफ्ट साइड में चलें, यानी कि रोड के बाईं तरफ चलो। और थर्ड है ड्राइव स्लो, स्लो ड्राइव करो। आगे है give signal while turning, turn करते टाइम सिग्नल दो। Use seat belt while driving a four wheeler, four wheeler को चलाते समय सीट बेल्ट का प्रयोग करो। अब इसी तरह से यहाँ पर देखिए, यहाँ डोंट्स यानी जो काम हमें नहीं करने चाहिए रोड सेफ्टी के लिए वो दिए गए हैं। पहला मैंने आपको बताया ही था, don't play on the road, road पर मत खेलो। Second is do not run on the road, road पर मत दौड़ो।
अब यहाँ आगे है don't cross the red signal. Red signal को क्रॉस मत करो, यानी कि बच्चों जब भी हमें लाल बत्ती रोड पर दिखाई दे तो हमें रोड को क्रॉस नहीं करना चाहिए। ओके, आगे है don't mix driving and drinking. Driving और ड्रिंकिंग को मिक्स नहीं करना करो, यानी कि इसका मतलब है कि शराब पीकर कभी भी वाहन मत चलाओ। आगे है do not use mobile phone while driving. Driving करते समय मोबाइल यूज का प्रयोग, मतलब मोबाइल फोन का यूज मत करो, यानी जब भी हम ड्राइविंग कर रहे होते हैं तो मोबाइल फोन का यूज हमें नहीं करना चाहिए। आगे है write a short paragraph about what you see in the picture given below. आगे इसने दिया है कि नीचे दी गई पिक्चर में जो कुछ भी आप देख रहे हैं उसके ऊपर एक शॉर्ट पैराग्राफ लिखें। You may use the hints given with picture to develop the paragraph. और पैराग्राफ को बनाने के लिए पिक्चर के साथ कुछ हिंट्स दी गई है, आप उनका भी यूज कर सकते हैं। तो first of all look at this picture. सबसे पहले बच्चों इस पिक्चर को ध्यान से देखिए, किस चीज की पिक्चर नजर आ रही है ये? ये एक पार्क की पिक्चर है, है ना। और यहाँ पर देखो कुछ हिंट्स भी दे रखे हैं, park, children, playing, people, walking, swings, flowers, trees, people sitting on benches, fountain etcetera. तो यहाँ पर जो ये हिंट्स दे रखे हैं, इन हिंट्स का यूज करके हमें एक पैराग्राफ लिखना है। यहाँ पर जो भी कुछ हमें दिखाई दे रहा है वो सब हमें लिखना है। तो देखिए क्या क्या हो रहा है इसमें। अब हम यहाँ पर लिखेंगे, देखिए इसको ऐसे लिखेंगे, this picture shows a beautiful park. यह पिक्चर एक सुंदर पार्क को दिखाती है। It has beautiful flowers and green trees. इसमें सुंदर फूल और हरे पेड़ हैं। Some children are playing in the park. कुछ बच्चे पार्क में खेल रहे हैं। They are in a very joyful mood. वे बहुत ही खुश मिजाज मूड में हैं। There are many swings. इसमें बहुत से झूले हैं। There is also a beautiful fountain in the middle of the park. Park के मिडल में एक सुंदर फव्वारा भी है। People are enjoying walking in the park. लोग पार्क में घूमने का आनंद ले रहे हैं। The park presents a very beautiful scene. Park एक बहुत ही सुंदर सीन यानी दृश्य प्रस्तुत करता है।
Some people are sitting on benches कुछ लोग बेंचेस पर बैठे हैं। I like to play in this park मुझे इस पार्क में खेलना पसंद है या मैं इस पार्क में खेलना पसंद करता हूँ या पसंद करती हूँ। तो इस तरह से ये पैराग्राफ लिखेंगे। सभी बच्चे ये पैराग्राफ लिखने के बाद अपने कॉपी में लिखेंगे और इसे याद भी करेंगे बच्चों, ओके? अब आगे है write some sentences on your favourite game आपको अपने फेवरेट गेम पर कुछ सेंटेंसेस लिखने हैं। तो अब देखिए, जैसे मैंने फुटबॉल पर लिखा है, मेरा फेवरेट गेम फुटबॉल है तो मैं लिखती हूँ आई प्ले फुटबॉल मैं फुटबॉल खेलता हूँ या फुटबॉल खेलती हूँ। It is my favourite game यह मेरा फेवरेट गेम है। पसंदीदा खेल है ओके ऐसे भी कह सकते हैं। The game is played between two teams ये खेल दो टीमों के बीच खेला जाता है। Every sorry each team has eleven players प्रत्येक टीम में इलेवन प्लेयर्स होते हैं, यानी कि ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। The play runs for ninety minutes play जो है, खेल जो है वो 90 मिनट्स तक चलता है। Football is a good game football एक अच्छा गेम है। It gives exercise to the body and keep our mind and body fit यह हमारे शरीर की एक्सरसाइज भी करवाता है और साथ ही हमारे माइंड और बॉडी को फिट भी रखता है। The game of football is a fine game football का गेम एक बहुत अच्छा गेम है। I always like to play football मैं हमेशा फुटबॉल खेलना पसंद करता हूँ। तो इस तरह से बच्चों आपको भी आ, कुछ सेंटेंसेस लिखने हैं। जो भी आपका फेवरेट गेम है मान लो आपका फेवरेट गेम क्रिकेट है तो आप क्रिकेट के ऊपर लिख सकते हैं टेबल टेनिस है तो टेबल टेनिस पर लिख सकते हैं। ये आपको देखना है कि आपका मनपसंद गेम कौन सा है ओके? आप इसे लिखेंगे अपनी कॉपी में इसे याद भी करेंगे। तो बच्चों आज इस वीडियो में केवल इतना ही। ये चैप्टर यहीं पर फिनिश होता है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए और नया चैप्टर लेकर आऊँगी और उसको हम अच्छे से सीखेंगे। तो हम फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बच्चों।